प्रेंस एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल संधिलिया ब्लॉग में अभी सुबह के बज रहे छे और मुझे जाना है मुझे अपने गाव महां पर मेरे एक बतीजे का लर्का है उसका आज मुंडेन है और में साथ दिक्कत ये है कि अभी बारिस हो रही है मोल्टू का सिस्जन आप को देखा रहा हूं अभी लगभग रात में ये बारिस हाफ ही हो रही है और मैं वहां शाहत चैनल साथ कि मैं अभी दिखने वाला हूं उकलचर में जाने पाता है तो आज मैं अपने दौता और मुंडेर है कर दो मैं अज अपको बताओंगा मुझहपरपूर में अिसा जगहे कि दो हो जिसके दूर बशली हो में यह दो आ सपास बनास्य जानते हो जाने चलते हैं अब यहां पर ऐसी कंदिस्टन है मॉनसुन का मौसम चल रहा है मॉनसुन में होती है जो यहां पर डिपेंड करता है कहा जा रहा है हो मुझे यहां से लगवा टवंटि-फाइब किलोमीटर जाना है अब हो सकता है बीच में ऐसा भी जगह कहीं आएगा जो बारिस न तो चलते हैं अभी यहां पे नच 57 पे आ गया हूं तो मैंने मैं पीछे recording ने कर पाया तो आपको बताया दिखाया था काफी तेज बारिस हो रही थी फिर से जैसे ही घर से निकलते वक्त टो ड्रिजल सी हो गए पर जैसे ही निकला घर से तो काफी तेज बारिस हो गए तो मैं वहां पर रिकॉर्ड ने कर पाया पर अभी यहां पर जैसे ही अपने घर से 3-4 km आगे आया तो वहां पर क्या है यहां देख सकते हैं जो यहां पर बारिस नहीं हो रही है तो अभी यहां से आगे बढ़ते हैं क्योंकि यहां से मुझे अभी लगवक NH57 से होते हुए मुझे 8 किलोमीटर से 10 किलोमीटर आगे जाना है जाएंगे और रास्ते में दिखाएंगे आपको क्या-क्या चीज आगे यहां पर इस रास्ते में अगर नहीं प्रफिटी से आप गुजरते हो तो क्या-क्या इंपोर्टेंट चीजे आप देख सकते हैं सबसे पहली आप अभी जो है ना one of the best luxurious budget hotel है जो कि यहां पर मुझपरपूर में है और सबसे बड़े बात यह है जो यह एक suitable है डाइनिंग के लिए यहां पर आप कुछ भी डाइनिंग हो या conference हो meeting, ring ceremony या wedding हो कोई भी wedding functions होते हैं आप उसके लिए उस purpose से यहां पर अकुमेडेट कर सकते हो और आपको बता दे यह पटना से approximately 75 km है और दरभंगा से 50 km के approximately परता है तो यह काफी ही अच्छी जगह है होटल है आप इसके अंदर आपको एक कृष्णावती रिस्टुएंट भी मिल जाएंगे जहां पर आप आकर यहां पर अच्छे foods का मज़े ले सकते हो फिर यहां से जब आगे बढ़ते हैं तो यहीं से कुछी दूर आगे आने के बाद ही blue diamond रिस्टुएंट से यहां पर आ के द्वारा चलाया जाता है और बताया यह जाता है कि जो मांट लिटिरा है वन अप तो बेस्ट रैंक स्कूल है मुझा पर पूर में तो अब यह चौक आ गई है अब यहां से मुझे क्या करना है लेफ्ट की तरब मूरना होगा मुझे एनेज को छोड़ना परेगा और मु उसमें बारिस नहीं होते है और यह देखिए उस रास्ते से जब अंदर माया तो यहां से आप देख सकते हैं यह एक स्कूल वही मांट लिटिरा है जिसका मैं आपको क्लोज व्यू दिखा रहा हूं यह अगर आप चाहे तो मतलब यह मांट लिटिरा जो है यह का पाठ है जो कि पहले बाठ के मौसम में बस इसमें पानी रहता और यहां पर कुछ होता नहीं है फिर से जब आगे बढ़े तो यहां देखिए फिर से बारिस अदर स्टार्थ हो गई हैं काफी तेज बारिस हो रही है आप मुझे यहां पर कहीं पे रूखना पड़ेगाक क्योंकि मैं काफी भीग रहा हूँ, तो मैं यहीं पे वेट कर रहा हूँ कि बारीस रुकेगी, देख सकते हैं, कितनी तेज बारीस हो रहा है, अब यह जो बारीस का मौस्वा स्यू हैं, आप यहाँ पर देखो कि यह बारीस क्या है, जैसे कि ऐसे rain को हम लोग बोलते है convective rain मतलब कि जब सुर्ग की गर्मी पड़ती है तो जो shallow layer जो होते है वहाँ पे उसके पास जो हवा होते है वो गरम हो जाते है अब जब कोई भी हवा गरम हो जाएगा तो क्या होता है उपर की तरफ बढ़ने लगता है अब जैसे जैसे यह उपर की तरफ जाता है और कोई भी चीज हमारे atmosphere में जब उपर की तरफ जाता है तो होता क्या है वो धिरी धिरे फिर से ठंडा होने लगता है अब इसके करन क्या होता है अब फिर से ठंडा हो जाएगा तो वो water vapor बन जाएगा अब बढ़े होगे बच्प आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते है कि यहां के रोड अब रोड क्या है यहां पर आप देख सकते हो जो यह अभी जिस रोड से हम आगे बढ़ रहे हैं वहां पर काफी ही कीचर है मतलब बारिस के मौसम में यहां पर कीचर बहुत हो जाते है तो दिक्कत यह है कि जो डाला जा रहा है इसके कारण यहां पर आप साइड में देख सकते हो यह गड़े कोदे हुए आप जो मिट्टी आया है रूट वेस के कारण बारिस में बहुत ही फिसलन हो गई है चलिए फिर आगे चलते हैं सिंद्री तो काफी अच्छी आप देख रहे होगे यहां पर साइड में यहां पर आप देखो कितनी अच्छी आ रही है मैं बटाया था आप आप मुझे अपने गाउज आना जा पर मुंडन है मेरे भतीजे का लड़का का तो आप यह वो जगह है आप यहां देख सकते हो यह काफी पुराने पिपल का पेर है और ऐसा कहा जाता है इससे जुरी एक कहानी है जो मैंने बताया था आपको बताऊंगा इससे जुरी ये कहानी है कि यहाँ पे बहुत दिन पहले मतलब गंगा की किनारे पहले जा घाट के पास वहाँ पांच भाई रहते थे तो वहाँ पे क्या हुआ वहाँ पे सूखा पर गया तो हुआ ऐसा बताया जाता है जो सूखा पर गया तो फिर वो लोग क्या किये वो लोग वहाँ से चल दिये अब नदी के किनारे होते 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 अब वो लोग क्या हुआ यह हमारे गाव के नजदिक आ गये मतलब कि यहां से जिनको जो जगह मिला वहाँ पे वो लोग वेट करने लगे वेट किये और क्या हुआ जो वहाँ पे जगह ढूंडे इसलिए जाना जाने लगा क्योंकि यहां पे आप लोग जानते होगे कोलरा के बारे में यह कहानी लगभग 1818 संचूरी की है और आप जानते होगे जो कोलरा है 1817 से 24 के वीज में इस पेड किया था और मेली कहा से हुआ था इस्टार्ट कलकाता से आप कलकातास होते हुए पूरा साउथ ऐसिया होते हुए वहां पर मिडिल इस्ट और साउथ ऐसिया में पूरी अच्छे से फैल गया था आप जान सकते हो वहां पर लगभग 1.5 million death per day होती थी मतलब वहां ऐसा कहा जाता है 1.25 million death per day होती थी आप जैसे की जानते हो कोलरा यह क्या है बहुत ही खतरनाक बीमारी है और इस बीमारी में क्या होता है आपको dysentery या कुछ भी जो उस टाइप के होते है पानी की कमी हो जाते है और यह जब कुलकाता में फैला थ इस न ह्ता हो ना तो वो यह बारते बारते पूरे जगे यह बिहार में भी बहुत है जैसे पुर्णिया यह जहां पर यह लोग letar के थे तो हर जगह फैलने का बाद क्या हुआ यह लोग जो उस समय थे न सभी का बहोत health किये मतलब यह जो पाच भाय थे वो बहोत help किये और मदद करते करते क्या हुआ ये लोग वही पर diss कर गए तो अब क्या हुआ के जो लोग थे इननलों जो मदद किये थे इसके कार न मानने लगे और क्या हुआ इन लोगों पांच अस्थान दे दिया गया उसी में से एक अस्थान है जिसे हम लोग देख रहे हैं अभी यहां पर आप देख सकते हो वह उसी में से एक अस्थान है जिसे हम लोग बोलते हैं लंगर वीर अस्थान और यहां यहां पहुचने के लि लिए आपको रास्ता नहीं दिखा पर जाते वक्त किसी को पीछे गारी के बैठाउगा और आपको दिखाऊँगा कि रास्ता कितनी गठेना और यहाँ पर क्या था जो ही है वह आप यहाँ वीडियो में देख रहे होगे वहाँ पर जो भी सेरुमनिय हुआ उसके बाद क्या ह होते हैं यहां पर कुछ जो भी लोग होते है उनको कम से कम कुछ लोगों को आप肠 कहलाना होता है तोपने भर से बनवा कर करके यहां आपकर खाते हैं और तो देखिए यहां बहुत मज़े से क्यांकि जगा अच्छी है रहा है है कि तो यह कहानी थी और यह काफी परसीद है अगर आप लोग अगर बाहर से है तो इसके बारे में ना जानते हो गई आपको विकलिकीपीडिया पर यह गुगल पर यह चीज़ नहीं लकीर जिसे हम लोग होते हैं मतलब वो जो डिवाइडर होते हैं दोनों खेत के बीच के उसी के उपर जाना परा काफी ही कीचर थी बहुत दिक्कत हो रहे थी कि बाइक जाने में भी काफी कठना ही हो रहे थी यहां पर तो उसके बाद क्या हुआ यहां से आगे जब बढ़े तो यहां से थोड़ी दूर क्योंकि यहां से एक किलोमीटर लगवक पीछे ही अगर आपका कोई अगर फोर विलर से जाते हो कार से जाते हो तो आपको यहां पर लगा कर ही यहां से पैदल जाना होगा या अगर किसी के पास बाइक है तो उसके सारे आप आगे जा सकते हो फिर तो फिर इसी के साथ हम इस वीडियो को इंड करते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे चैनल को लाइक करें सेर करें और सब्सक्राइब करें थैंक यू